इंदोर शहर में चाकुबाजी की घटनाएं लगातार सामने आ रही हैं ताजा मामला सुमवारात का है जहां अलग-अलग चाकुबाजी की घटनाओं में तीन महलाओं से तिचार लोग खैल हो गए जिनका एमबाइस पताल में उपचार जादी है पहली घटनाओ पंडितना थानक शीतर के कोईला बाखल की है यहां आपसी विवात के जलते गुलफाम ने पास में ही रहने वाले महमद यूसूफ और उसकी पतनी रुकसान अभी पचाकुबाजी से हमला कर दिया हमले में पती पतनी खायल हो गए तो उनों खायलों को उपचार के लिए एमबाइस पताल में भरती करवाया गया पता रहा है किसे ने वारा नाम पता रहा है कुछ गुल फाम करके नाम बता रहा है वहीं दूसरी घिटना परदेशी पुरक खनक शेत्र की टापू नगर की है यहाँ पारिवारिक विवात के चलते बेरहम पती ने अपनी साली और पतनी पचाकूँ से हमला कर दिया हमले में पतनी माया और साली गोल उराठों खायल हो गई जिने उप्चाल के लिए अस्पताल में भरती करवाये गया है हमले के बात से आरूप इशुभम सिर्सिया फरार है जिसकी तलाश चारी है क्या हुआ था अमा यहां था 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 फिर इंचारे को जाए तो इन ने बोला में इंपाइ में जाज कर दो आपके साथ लेकिन बोला कि मादा गंटे वादा हम गदम कि हाँ आ जाना आए तो चक्कु लेका ते लिए इसको चकु मारा लड़की को बड़ी बाड़ी व अच्छा तो कि पत्नी को और साली कोमारा था क्या नाम इंदोनों का उख इसका नाम है तो यह अदिदेस को मतला उसकी नंदी करा था अच्छा अच्छा एक का इसका शुआ हि कहा हुआ का आप नगर मूसाट बीवाद आप